जय गुरु जी शुक्राना गुरु जी मैं आज फिर आपके सामने कुछ सत्संग शेयर कर रही हूँ, अपने एक्सपीरियंसेस शेयर कर रही हूँ। यहाँ बहुत सुंदर हवा चल रही है यूएस में और उसी गार्डन में, पेड़ों के नीचे, जंगल के बीच में बहुत आनंद आता है। घर में भी रिकॉर्डिंग करती हूँ, पर यहाँ आके ना एक अजीब सा सुकून मिलता है, मन को शांति मिलती है गुरुजी। ऐसे लगता है कि आप यहीं कहीं हवाओं में मेरा सत्संग सुन रहे हैं और मुझे बहुत अच्छा लगता है लगता है बहुत ब्लेसिंग मिल रही है, आपका स्वरूप मेरे सामने है। तो मैं आपको संगत जी सत्संग सुनाती हूँ। सत्संग सुनाते हुए कुछ भूल चूक हो जाए तो अनजान बच्ची समझ के गुरुजी क्षमा करना, सरबत कारज रास करना, से ही प्यारे मेल जिना मिलिया तेरा नाम नाम चितावै, नानक नाम चढ़दी कला, तेरे पाणे सरबत दा भला। वाहिगुरु जी का खालसा, श्री वाहिगुरु जी की फतेह। तो गुरु जी के हुक्म से ही हम सत्संग कर पाते हैं। संगत जी, सत्संग सुनाने वाले तो ब्लेस होता ही है और सुनने वाला उससे भी ज़्यादा ब्लेस होता है। पता नहीं कितने लोगों के क्वेश्चन के आंसर मिल जाते हैं। तो मैं आपको ये अपना तब का सत्संग सुना रही हूँ। बहुत साल पहले जब मैं गुरु जी से नई नई जुड़ी थी तो तब गुरु जी ने मुझे बहुत ब्लेस किया। वो मैंने अपना, अपनी लाइफ जर्नी विद गुरु जी के अपने सत्संग में डाला हुआ है यूट्यूब पर। तो इसलिए उसको एक्सप्लेन इसमें नहीं कर पाऊँगी। पर गुरु जी जब, संगत जी जब गुरु जी बहुत सारी ब्लेसिंग देते हैं, जब आप गुरु जी से जुड़ते हैं ना तो गुरु जी आपको बहुत ब्लेस करते हैं। लेकिन मेरे साथ साथ बहुत सारे संगत के ये क्वेश्चन होते हैं कि गुरु जी जो हैं वो ब्लेसिंग तो देते हैं, लेकिन एकदम से थोड़े दिनों के बाद ही बहुत सारी परीक्षाएँ लेनी शुरू कर देते हैं। ये सच है कि हाँ गुरुजी परीक्षा भी उनकी लेते हैं जिसको गुरुजी ने, गुरुजी को पता होता है कि इसने, इसकी स्पिरिचुअल जर्नी कितनी आगे तक जाएगी। गुरुजी उसको काबिल समझते हैं परीक्षा देने के, तभी वो उससे परीक्षा लेते हैं, वरना हर किसी की परीक्षा नहीं लेते हैं। तो किसी किसी की जर्नी गुरुजी के साथ स्टार्ट होती है, चलो कुछ साल रहती है, फिर उसके बाद बीच रास्ते में ही वो लोग संगत छूट जाती हैं या उनका नितनेम छूट जाता है, ठीक है, गए मंदिर गए, चले गए, गुरुजी की ब्लेसिंग मिल रही है। पर कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जिनके जीवन में बहुत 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 दुख है, उनके कर्माज हैं ये।
उन्होंने या हमने ऐसे कर्म इस जीवन में नहीं किए कि हमें दुख भोगना पड़े, लेकिन हमारे प्रारब्ध के जो कर्म है ना, वह तो हमें ज़रूर ज़रूर हमें काटने पड़ते हैं। तो जब हम गुरु जी की शरण में आ जाते हैं ना संगत जी, तब हमारे सारे प्रारब्ध के बुरे कर्म, अच्छे कर्म सब एक जगह पे इकट्ठे करके गुरु जी पोटली में बाँध के अपने पास रख लेते हैं। और गुरु जी इसमें छटाई करते हैं कर्मों की। जो हमारे बहुत बुरे कर्म होते हैं, वो गुरु जी नाइन्टी परसेंट उसको मिटा देते हैं और टेन परसेंट छोड़ देते हैं ताकि हम कभी भगवान को भूल ना पाएँ। क्योंकि हम बहुत नाशुक्रे होते हैं ना तो इसलिए गुरुजी हमें समय समय पर याद दिलाते हैं। मुझ जैसे को तो खासकर याद दिलाते हैं, क्योंकि मैं शुरू में बहुत भटकती थी जब गुरुजी से नहीं मिली थी। मैंने भी संगत जी कुछ नहीं छोड़ा, कोई गुरुद्वारा, कोई मंदिर, कोई बालाजी, कोई झंडे वाले मंदिर और कोई मतलब ऋषिकेश, हरिद्वार, वैष्णो देवी और ये शनिदेव, नवग्रह। मैं आज सोचती हूँ कि मैं किस जगह ऐसी नहीं थी जहाँ मैं नहीं जाती थी, कौन से ऐसे स्टोन थे जो मैं नहीं पहनती थी। पर आज याद आता है कि गुरु जी ने क्या लीला रचाई अपनी, एक एक करके, एक एक करके सारे दुखों का खात्मा करते चले गए। पता ही नहीं चला। जब मैं गुरु जी के पास गई तो इतने सारे मैं दुख लेकर गई थी, इतने दुख थे, इतने दुख थे, कह तो कुछ नहीं पाई थी, पर मन में था ये भी कर दो, वो भी कर दो, ये भी चाहिए, वो भी चाहिए, पता नहीं कितनी परेशानियां, इतनी परेशानियां, पूरी की पूरी ऊपर से लेके नीचे तक नेगेटिव, नेगेटिविटी से भरी हुई एक पोटली थी मैं। मुझे नहीं पता गुरुजी से जब हम यहाँ बात आती है सेवा की, जाते ही, क्योंकि गुरुद्वारों में बहुत सेवा की, शुरू से मंदिरों में सेवा की, लंगर प्रसाद बनाती थी, तो जब गुरुजी के मंदिर पहली बार गई तो वहाँ जाते ही गुरुजी से एक ही बस बात कही कि गुरुजी सेवा दे दो। अब मंदिर के सेवादारों ने कहा कि आंटी इतनी जल्दी यहाँ सेवा नहीं मिलती होती, यहाँ चार चार साल से लोग आ रहे हैं, और आपको क्या लगता है कि गुरुजी के पास पहले आप आओ, साल दो साल आओ, फिर गुरुजी की मर्जी होगी तो आपको सेवा देंगे। पर ठीक है, मन में भाव था कि चलो अब मंदिर आना शुरू हो गई हूँ तो सेवा भी दे दें, हर जो मिलता उसको कहती, जो मिलता उसे कहती। पर हाँ, मैं इस बात का बहुत शुक्राना करती हूँ कि गुरु जी को हमारे मन के भाव पता होते हैं। तो वो क्या करते हैं कि उन्होंने पहले दिन ही, फर्स्ट डे जब मैं गुरुजी के मंदिर गई तो अपना प्यार, गुरुजी ना हमें अपना प्यार देते हैं।
जब हम बहुत प्रेम से, बहुत विश्वास से किस, एक किसी के दर पे जाते हैं ना, दुखी होके एकदम समझ लो हमारी ज़िंदगी ख़त्म होने वाली है और हमारे सारे दरवाजे बंद हो चुके होते हैं। तो जब हम किसी के पास बहुत आस लेके जाते हैं ना और हमारे मन में सच्ची भक्ति और श्रद्धा होती है संगत जी तो वह गुरु हो या कोई भी हो, हमें गले ज़रूर लगाएँगे। तो वो तो गुरु हैं, गुरु ब्रह्मा, महाशिव, उन्होंने तो गले लगाना ही था। तो गुरु जी ने मुझे प्यार वापस देने के रूप में, तोहफे के रूप में मुझे उस दिन ग्लास धोने की सेवा भी दे दी। जो मेरे साथ आंटियाँ गई थी, वो कहने लगी कि बड़े, आप तो ब्लेस्ड हो, आपको फ़र्स्ट डे सेवा मिल गई। तो संगत जी, मैं झूठ नहीं बोलूँगी कि मैं जब भी वहाँ जाने लगी, जैसे मुझे हफ़्ते में दो दिन गुरुजी बुलाने लगे, थर्सडे और मंडे। आज मैं बहुत सारी संगतों के सत्संग सुनती हूँ, पुराने संगत, नए संगत, वो कहते हैं कि गुरुजी का हुक्म होता था कि अगर एक हफ़्ते में एक बार आना है तो वो एक ही बार जाते थे। अगर किसी को चार बार बुलाना है तो वो चार बार ही जाते थे। किसी को पंद्रह दिन में बुलाना है तो वो पंद्रह दिन में ही जाते थे। पर हो सकता है गुरुजी की मर्ज़ी हो, मुझे दो बार बुलाना हो। मेरी नेगेटिविटी को दूर करने के लिए मुझे लंगर प्रसाद भी खिलाना हो, चाय प्रसाद के साथ साथ और फिर गुरुजी, मैं जब भी जाती थी तो मुझे कोई ना कोई सेवा मिल जाती थी, कभी बर्तन धोने की, कभी राखी वाले दिन मुझे बड़े अच्छे मिस्सी रोटी बनाने की सेवा मिली, मुझे शटल सेवा भी मिली, वॉशरूम की सेवा भी मिली, मिलती गई सेवा। पर गुरुजी को ना ये पता होता है कि अभी इसके जीवन में ना बहुत सारे कष्ट बाकी हैं, बहुत सारे। इतने कष्ट हैं कि इन कष्टों के रहते, इन विपदाओं के, इन दुखों के चलते ना ये सेवा ठीक से नहीं निभा पाएगी। सेवा का धर्म होता है हमारा। हम सेवा मांगते हैं क्योंकि जब हम बहुत दुखी होते हैं या हम बड़े खुश होते हैं तो हम कहते हैं, गुरुजी, हमें अपनी सेवा दो। पर हमें नहीं पता होता संगत जी कि हम सेवा मांग रहे हैं, हम उसके लायक भी हैं कि नहीं है, हम वो कर भी पाएँगे कि नहीं कर पाएँगे। तब मुझे गुरुजी सेवादारों से कहलवाते कि आप आओगे तो आपको रेगुलर आना पड़ेगा, जिस दिन की आपकी सेवा होगी और इतने घंटे की सेवा होगी तो मैं थोड़ी झिझक जाती थी। तो गुरुजी वो मेरी परीक्षा ले रहे थे कि ये सेवा कर पाती है या नहीं कर पाती है। तो गुरुजी ने मेरी सेवा दे के छोटी छोटी सेवा दे के मुझे देखते थे कि देखूँ इस लायक है कि नहीं, और सच्ची में मैं इस लायक नहीं थी उन दिनों कि मुझे कोई सेवा मिल पाती। एक बार गुरुजी ने मुझे वॉशरूम की सेवा दी। गुरुजी परखते हैं। मैं एक आंटी के पीछे पड़ गई, मुझे सेवा दो आंटी ने, आंटी को मुझ पर पता नहीं क्या हुआ, कहने लगी चलो मैं ना आपको ना वॉशरूम की सेवा देती हूँ, पर तुम ना हर मंडे को आओगी सुबह से लेके दोपहर के ऐसे ऐसे दो बजे तक तुम्हें यहाँ रुकना पड़ेगा। मैंने कहा ठीक है। तो मुझे ना थोड़ी, मुझे गर्मी ज़्यादा लगती है और मैं एसी के बिना नहीं रह पाती हूँ, पर मेरे को ये पता था गुरुजी के मंदिर में हर जगह एसी लगे हुए हैं, पंखे चलते हैं, वॉशरूम में भी मैंने देखा था कि एसी की हवा आती थी और फ़ैन भी लगे हुए थे।
तो मेरे को लगा कि मैं आराम से सेवा कर सकती हूँ और वॉशरूम की सेवा तो मैंने सुना था, करने से बहुत सारे कर्म कटते हैं। तो मैं उस दिन सेवा करने के लिए मैंने कहा, आंटी, आज ही दे दो मुझे सेवा। उन आंटी ने मुझे कहा कि ठीक है, मैं पूछ के आती हूँ। तो उन्होंने किसी से अपने सीनियर से पूछा और मुझे कहा कि आज एक आंटी छुट्टी पे है, उनके बदले आप सेवा कर लो, पर ना आप ना जल्दी मत करना जाने की, पूरा टाइम रुकना। मैंने अपने अंकल को फ़ोन कर दिया कि मैं लेट आऊँगी और बड़े शौक से मैं सेवा करने लगी। आंटी ने पहले तो मुझे एक जो आमने सामने वॉशरूम है, एक वॉशरूम में मेरे को दे दिया पोचा और वो वाइपर और सरफ दे दिया, ये सारी टाइलें साफ़ करो, वॉश बेसिन साफ़ करो और सारी की सारे नीचे पोचे लगाओ। मैं बड़ी खुश और मैं चुपचाप बिल्कुल मगन होके सेवा करती रही। मुझे गर्मी बहुत लग रही थी, वहाँ सिर्फ़ फ़ैन चल रहा था, वहाँ पे एसी नहीं था। उस दिन वो कह रहे थे यहाँ का एसी ख़राब हो गया, यहाँ हवा नहीं आ रही है, कूलर भी नहीं है और सिर्फ़ पंखा भी बहुत धीरे चल रहा था। तो शायद गुरुजी मेरी परीक्षा ले रहे थे, मेरे कर्म काट रहे थे, क्योंकि मुझे माइग्रेन भी था, मेरी बीमारियों का ज़िक्र मैंने बहुत सारे अपने सत्संग में किया है, अभी आगे बताऊँगी। कोई ऐसी बीमारी नहीं थी जो मुझे नहीं थी। तो गुरुजी को पता था कि मुझे गर्मी से माइग्रेन हो जाता है, मेरा सर दर्द हो जाता है। तो गुरुजी ना हमारी परीक्षा लेते हैं कि ये कितना, कितनी सेवा करती है, कितनी नहीं करती, कितनी भाग जाती है। ये तो गुरुजी देखते हैं ना हमें, उनकी लीला है। तो संगत जी दो ढाई घंटे हो गए तो उस बीच में मुझे आंटी ने कहा कि जाओ आप चाय भी पी लो और समोसा प्रसाद भी खा लो जाके। पहले मैं खा चुकी थी एक बार तो आंटी ने कहा कोई बात नहीं, जाओ दोबारा से खा लो। मैंने कहा ठीक है, मुझे भूख भी लग गई थी, मैं गई चाय पी के आई, समोसा प्रसाद खाया वहाँ पर। और उन दिनों गार्डन में जहाँ झूला अब लगा रखा है वाइट बहुत सुंदर, वहाँ बैठ के चाय प्रसाद और समोसा प्रसाद मिलता था। तो वापस आई मैं तो आंटी, मेरा सर दर्द शुरू हो गया, बहुत तेज मेरे सर दर्द में माइग्रेन स्टार्ट हो गया गर्मी की वजह से। मुझे काम करने में कोई कभी प्रॉब्लम नहीं रही, क्योंकि सेवा मैं कई कई घंटे कर सकती हूँ, पर मुझे गर्मी नहीं बर्दाश्त होती। लेकिन गुरुजी तो देख रहे थे कि देखूँ क्या करती है ये, इसको सेवा मांग रही थी, आज दे दी इसको सेवा। तो क्या हुआ कि मैंने आंटी को डरते डरते बोला, आंटी मेरा सर ना दर्द से फटा जा रहा है, आज पहला दिन है, मुझे आज जाने दो, मैं बता के भी नहीं आई घर में। मैंने बहाना बनाया कि मैं बता के नहीं आई, ये नहीं बताया कि मैंने फ़ोन कर दिया है, तो मैं ना अगले मंडे से ना आ जाऊंगी, पूरे टाइम पे सुबह सुबह आ जाऊंगी सात बजे। आंटी ने कहा मैंने आपको पहले ही मना किया था कि आप बीच में मत छोड़ के जाना, आज दूसरी आंटी छुट्टी पे हैं, वरना हम किसी और आंटी आई थी उनको लगा लेते। मैंने कहा आंटी देख लो आप, कोई बात नहीं, मेरा दवाई भी नहीं है मेरे पास, बहुत दर्द हो रही है। आंटी ने कहा जल प्रसाद पी लो। मैंने कहा मैंने पी लिया। तो आंटी ने मेरी शक्ल देखी कि बहुत इसको दर्द हो रही है, तो आंटी कहती चलो ठीक है, आपकी मर्जी, गुरुजी की मर्जी, इतनी सेवा लेनी होगी।
तो जैसे कि ना मैं ना फटाफट भागी वहाँ से ना, मैंने बड़ी मुश्किल से निकली, गाड़ी निकाली, मैंने कहा कहीं आंटी मुझे दोबारा से ना बुला लें। हम होते हैं ना नेगेटिव होते हैं, बहुत नेगेटिव होते हैं, सिर्फ़ दिखाते हैं ऊपर ऊपर से कि हमें सेवा दो सेवा दो, जब करने का वक्त आता है ना तो हम भाग जाते हैं। मैं अपनी बात बता रही हूँ कि मैं उस समय क्या थी, मैं गुरुजी ने मुझे क्या से क्या बनाया, नींबू की तरह निचोड़ के और मेरी एक एक परत को साफ़ करते रहे गुरुजी, धीरे धीरे मुझे पॉलिश करते रहे, अपने मंदिर बुला के, लंगर प्रसाद खिला के, शब्द गुरबानी सुना के, सत्संगों में भेज के गुरुजी ने मुझे इतना ब्लेस किया, इतना ब्लेस कर दिया। फिर संगत जी, मैं अगले मंडे को, उन्होंने आंटी ने मुझे कहा था कि तुम ना मुझे बता देना, अगर नहीं आओगे ना तो फिर आप मुझे एक दिन पहले ना, ये मेरा नंबर है, मेरे को ना मैसेज कर देना। वही हुआ गुरुजी की लीला। नेक्स्ट मंडे को मुझे कोई बहुत ज़रूरी मेरे अंकल ने बोला कि कहीं पे साइन करने के लिए जाना है, तो मैंने आंटी को एज़ यूजुअल रात को फ़ोन कर दिया, क्योंकि मन में ये था ना, मन में सवाल आ चुका था एक कि गुरुजी बड़ी गर्मी लग रही है और आपको पता है मुझे गर्मी बर्दाश्त नहीं होती, मेरे को कोई ऐसी सेवा दो कि मैं ना आ, मतलब कि ठंड में सेवा कर सकूँ, मैं कहीं ऐसी जगह मुझे सेवा दे दो जहाँ पे एसी वगैरह चलता हो, कूलर चलता हो। गर्मी के दिन थे बहुत ज़्यादा उन दिनों, तो जुलाई अगस्त की ये बात है। तो संगत जी उन्हीं उन्हीं दिनों थोड़े टाइम के बाद ही ना मुझे ना आ, क्या कहते हैं, मैंने कहा मेरे को ना शटल सेवा दे देना, मैं ना नई गाड़ी लेने वाली हूँ एसी वाली। अब गुरु जी तो अपनी मर्जी से सेवा देते हैं ना, पर संगत जी यहाँ हम अपने आप को अपने आप को हम कह रहे हैं, हम नीवे हैं, हम अपनी गलती बता रहे हैं, हम नेगेटिव थे, लेकिन इससे बढ़ के गुरु जी को पता था कि मैं इसको परमानेंट सेवा क्यों नहीं दे सकता, क्योंकि गुरु जी को पता था कि मेरे ऊपर जीवन में कौन सा बहुत बड़ा एक कष्ट आने वाला था कि गुरु जी मुझे वो सेवा नहीं दे सकते थे। आज हम अपने आप को ये कहते हैं कि हाँ हमारे अंदर कमी थी, पर गुरु जी को पता है किसमें कमी है, किसमें अच्छाई है। तो मैं अभी आपको अपने ये पार्ट नंबर वन मैं आपके आगे शेयर कर रही हूँ कि लंबा सत्संग हो जाएगा, तो मैं सेकंड सत्संग में आपको अभी दोबारा से बताती हूँ मैं कि कैसे इसमें मैं ज्वाइन कर दूंगी या तो उसको या फिर अलग डाल दूंगी कि गुरुजी ने कौन सा कष्ट दिया और कैसे उससे मुझे निकाला। जी शुक्राना गुरुजी। संगत जी मैं अपना वो पार्ट नंबर टू आगे कंटिन्यू कर रही हूँ जो सत्संग मैंने अभी छोड़ा था, कि उसके तुरंत बाद गुरुजी ने उन दिनों मुझे बहुत ब्लेसिंग दी। जो जो चीज़ें मुझे मैं मन में सोच के जाती थी, मेरी गुरुजी हर चीज़ वो पूरी कर रहे थे। मेरे को शॉप भी दिला दी थी बहुत कम रेंट पे, जैसे मुझे चाहिए थी स्टूडियो, और मेरा काम भी बहुत अच्छा हो गया था। और गुरुजी ने मुझे फर्स्ट मंथ में डुगरी बुला लिया था किसी के थ्रू और हमारे स्टूडियो में सत्संग भी करा दिया। मैं हवा में उड़ रही थी, मेरी तो पाँव अपने ज़मीन पर नहीं थे। और मैं इतनी खुश थी, सारी दुनिया को मैं गा गा के बताती थी कि मुझे तो ऐसे गुरुजी मिल गए हैं। सच में ऐसा होता भी है कि दीवाने हो जाते हैं हम, दीवानगी की हद पार कर जाते हैं कि मुझे तो गुरुजी मिल गए हैं, मैं तो अब गुरुजी के सिवा अब मेरी ज़िंदगी में एक बहार आ गई है, सब कुछ अच्छा हो गया है, मैं कितनी चीज़ों में उलझी हुई थी। तो सब कहने लगे कि तुम तो वाहे गुरु जी को मानती हो। तो मैंने कहा, मैं तो वाहे गुरु जी को भी, भी मानती हूँ, मैं भी बंगला साहब जाती हूँ। मुझे उन गुरु जी ने कभी नहीं कहा कि तुम वाहे गुरु जी को छोड़ दो। पर अब मेरे जीवन में एक मुझे एक बहुत प्यारे भाई मिल गए हैं, मेरे वीर जी मिल गए हैं, मेरे गुरु जी मुझे मिल गए हैं। ने मैं राखी भी बाँध बांधी है मैंने उनको। और अब मैं उन्हें ज़िंदगी में कभी नहीं छोड़ सकती हूँ और क्योंकि वो मेरे जीवन में बहुत सारी खुशियाँ लेकर आए हैं। तो संगत जी सब बोलने लगे रिश्तेदार वगैरह कि देखा ये हो गया, ऐसा हो जाएगा, तुम्हारे साथ बुरा हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। मैं फिर भी किसी को कोई जवाब नहीं देती थी और फोर्स भी नहीं करती थी कि तुम भी चलो, क्योंकि मैंने सुन लिया था। उन दिनों मैंने बहुत सारे, मैं दिन रात ना सिर्फ़ सत्संग ही सुनती रहती थी, पुरानी पुरानी संगत के भी और बड़े जितने सत्संग आते थे, सारा दिन मैं सत्संग सुनती, शब्द सुनती। मेरा बहुत अच्छा ना कनेक्शन हो गया था गुरुजी के साथ, बड़ा ही स्ट्रॉन्ग कनेक्शन होता जा रहा था। गुरुजी मुझे विजन में आए, मुझे फ़र्स्ट डे सपने में आए, गुरु नानक देव जी आए। मुझे लगता था कि गुरुजी बस, गुरुजी ने तो मेरी ज़िंदगी में आके ना बस पता नहीं क्या करिश्मा करके रख दिया है। तो जब हमारे पास बहुत सारी खुशियाँ आती हैं ना तो हम एकदम दुखों को ना भूल जाते हैं संगत जी। हमें याद ही नहीं रहता कि हमारे जीवन में कभी कोई दुख भी था, चाहे हम इतने दुखी थे, इतने दुखी थे, हमारे ऊपर इतना बुरा टाइम था उससे पहले, इतना बुरा टाइम था कि मतलब काम भी एकदम ऐसे हो गया था हस्बैंड का, और मैं, हमारी एक प्रॉपर्टी थी वो बिक नहीं रही थी, डंप हो गई थी, और मैं स्टूडियो में बस काम करती थी, और बहुत बहुत ही बुरा वक्त था, बहुत डिप्रेशन था, बहुत बीमारियाँ थी, बैक पेन होती थी, पेट में दर्द होता था, और सर दर्द और सर्वाइकल इतना ज़्यादा था। तो लेकिन मैं सब भूल चुकी थी क्योंकि मेरे जीवन में गुरुजी का प्रवेश हो चुका था। अचानक से गुरुजी की लीला कि गुरुजी ने मेरी एक बहुत ही टफ परीक्षा लेने की शुरुआत की। मुझे अभी गुरुजी से मिले हुए सिर्फ डेढ़ महीना ही हुआ था और मैं पीछे मुड़ के अब नहीं देखना चाहती थी। तो मैं बिल्कुल एकदम मेरे ख्यालों में भी नहीं था कि मेरे को कभी जीवन में कोई दुख आएगा। अचानक से मेरे अंकल को 105 उनको फीवर हो गया, लखनऊ से आ रहे थे वो, बहुत तेज उन्हें फीवर हुआ, सर्द गर्म हो गया, ट्रेन से उतरे, ट्रेन में एसी था और बाहर गर्मी थी और उनको लेकर आए घर। उस दिन हमने अपना घर शिफ्ट करना था, हमारा सारा सामान नीचे उतरने वाला था। वो बहुत कांप रहे थे तो उनको जयपुर गोल्डन लेकर गए। उन उन दिनों में आ, मतलब कुछ बहुत सारी चीज़ें फैली हुई थी, वायरल, चिकनगुनिया, पता नहीं कौन कौन सी बीमारियाँ थी। तो बहुत हॉस्पिटलों में ना रश था, सब फुल थे, आईसीयू भी सारे फुल थे। तो जब मेरे देवर उनको जयपुर गोल्डन लेकर गए तो मैंने कहा कि जयपुर गोल्डन मत लेके जाओ, किसी और हॉस्पिटल ले जाओ, इसका रिकॉर्ड अच्छा नहीं है। तो वो कहने लगा कि अभी तो यहीं पे ही सिर्फ जगह है, फोर्टीज़ वगैरह में, वेदांता में कहीं पे जगह नहीं है। तो उनको एडमिट कर लिया और जब डॉक्टर ने उनको चेकअप किया तो संगत जी उनका बीपी था फोर्टी बाई सिक्सटी। डॉक्टर ने बोला इनको तो तुरंत आईसीयू में डालना पड़ेगा, इन्हें कभी भी कुछ हो सकता है। मैं बदवास सी, इधर घर शिफ्ट करने की तैयारियां, उधर वहाँ भाग रही हूँ, बच्चे मेरे, हम सब रो रहे हैं कि क्या हो गया ये। और गुरुजी का एक स्वरूप मुझे मिला था और एक चरण स्वरूप मिले थे छोटे से, वो मैंने अपने घर के मंदिर में ही रख दिए थे। तब मुझे ये पता भी नहीं था कि गुरुजी के स्वरूप को फ्रेम करा के वॉल पे लगाना होता है, ऐसे नहीं रखना होता। और अनजान थी मैं बहुत ज़्यादा। तो क्या हुआ कि आ, हमने, मैं फटाफट गुरुजी का नाम जपने लगी और मंत्र जाप करने लगी कि गुरुजी, तब मुझे मंत्र जाप के बारे में भी इतनी महिमा नहीं पता थी कि भी मंत्र जाप करने से दुख दूर होते हैं। तो फिर ना गुरुजी ने, मैं बहुत रोती रही रोती रही, तो मेरे सारे रिलेटिव आ गए। तो उन्होंने बोला कि देखो, उन्होंने <coughs> मतलब कि मुझे तसल्ली देने की जगह छुप छुप के ये बोलना शुरू कर दिया, नए नए गुरु बना लिए, पता नहीं कौन कौन से गुरुओं के पास जाती हैं, नए नए भगवान बना लेती हैं, गुरु नानक देव जी को मानती हैं, उनको छोड़ दिया, ये कर दिया, बहुत कुछ बोलने लगे। मैं ना दिल अंदर से बहुत तड़प रहा था और मैं अकेले में कॉरिडोर में बैठ के बहुत रो रही थी, बहुत रो रही थी। गुरुजी को कह रही थी, गुरुजी मुझे इन सब की बातें नहीं सुननी, इन सबको यहाँ से भेज दो, इन्हें क्या बताऊं, आप कौन हो, आप मेरे परमात्मा हो, आप मेरे भगवान हो, आप मेरे वीर जी हो, गुरु नानक देव जी मेरे पापा हैं, मैंने उन्हें नहीं छोड़ा। संगत जी ऊपर से प्लेन गया। जब प्लेन आता है मैं सोचती हूँ बस जल्दी मैं इंडिया आ रही हूँ। अभी थोड़ी देर पहले यहाँ जंगल में मोर के गाने की आवाज़ भी आ रही थी, मैंने सुनी पर मुझे दिखाई नहीं दिया। तो मैं एकदम से गुरुजी से इतनी कनेक्ट हो रही थी, गुरुजी आपको तो पता ही है कि मैं, आप मेरे लिए क्या हो।
तुम ही मेरे मंदिर, तुम ही मेरी पूजा, तुम ही देवता हो। किसे मैं बताऊँ कि तुम मेरे क्या हो? तो मैं नहीं बता पा रही थी और मैं किसी को कुछ नहीं कह रही थी। तो क्या हुआ कि अचानक से मैं नीचे वाले फ्लोर पे थी कि फ़ोन आया ऊपर वाले फ्लोर से कि इनको हमें वेंटिलेटर पे डालना पड़ेगा मेरे अंकल को, उनकी तबीयत बहुत बिगड़ गई है। और फिर उनको लेके गए। तो मैं, मुझे इतना पता था कि गुरुजी का जल प्रसाद ना ठीक करता है सब बीमारियों को। तो मेरा बेटा जो था ना, छोटा सा था उस समय, पढ़ता था स्कूल में, तो उसको ये पता था। मैंने अपने स्टाफ के भी ना एक दो लोगों को पहले ले गई थी मंदिर मेट्रो में, तो उसको पता था कि मम्मी जाती हैं, तो उसने मुझे बिना बताए मेरी स्टाफ की एक लड़की के साथ मेट्रो में गया, चुपचाप मंदिर गया। वहाँ पर रो रो के उसने किसी अंकल को बोला, मेरे पापा आईसीयू में हैं, उनको वेंटिलेटर पे डाल दिया, अंकल उनको जल प्रसाद दे दो। तो उन्होंने उसको जल प्रसाद दिया होगा। वो लाया, चुपचाप ला के उसने जाके पापा के मुंह में नज़र बचा के डॉक्टरों से थोड़ा सा जल प्रसाद डाल दिया। क्या हुआ कि गुरुजी की लीला, उस रात वो उनका बीपी थोड़ा सा सेवेंटी बाई एटी हो गया। हमें एक आस बंध गई, विश्वास होता ना, विश्वास गुरुजी पे विश्वास तो था, पर मैं किसी को कुछ नहीं कह रही थी। मेरे बच्चे भी, मेरे बेटियां भी मेरे खिलाफ हो रही थी कि देखो आप मम्मी क्या कर रहे हो, छोड़ दो उन गुरुजी को। मैं कहती थी मत बोलो ऐसे, अपने कर्म मत बढ़ाओ तुम लोग, मैं तुम्हें कुछ नहीं कह रही हूँ ना, तुम बस चुप रहो, कुछ नहीं होगा पापा को। पर मेरा अंदर से दिल बहुत डर रहा था, क्योंकि उन दिनों मेरा विश्वास जो था, डामाडोल तो नहीं मैं कह सकती था, लेकिन कहीं ना कहीं मैं नेगेटिव थोड़ी अभी बाकी थी। तो संगत जी, उस रात हम बैठे हुए थे गुरु जी के स्वरूप के आगे, मेरे देवर व जेठ वगैरह हॉस्पिटल में थे। उन्होंने कहा कि तुम अभी घर चले जाओ, यहाँ तो वैसे भी अंदर नहीं जाने दे रहे किसी को। हम लोग बैठ गए और मैं गुरुजी के स्वरूप के आगे, जब बच्चे सो गए तो मैं उनके आगे रो रही थी और उनसे कह रही थी, गुरुजी मुझे आपके मंदिर में मैंने देखा है सब इतने सच संवर के आते हैं, राखी वाले दिन आपने मुझे भी इतना अच्छा तैयार व्यार करके वहाँ बुलाया, सारी संगतें इतने अच्छे बन के आई हुई थी, मैं आपके पास ऐसे ही सजी संवरी आना चाहती हूँ, आपकी सेवा करना चाहती हूँ। और मैंने शुरू से ही आपको ये कह रखा है कि मेरे, मुझे हमेशा सुहागन रखना, मैं कभी भी वाइट कपड़ों में आपके पास नहीं आना चाहती हूँ। और सबसे बड़ी बात गुरु महाराज जी, ये जो लीला आप रचा रहे हो ना, मुझे पता है कि उन्हें कुछ नहीं होगा, पर फिर भी मेरा दिल बहुत डर रहा है लोगों की बातों से। अगर ऐसा कुछ होता है तो सबसे पहले मेरे गुरु का नाम खराब हो जाएगा। जिस गुरु का मैंने नाम पे इतना विश्वास दिखाया सबको, गुरु जी आपकी लीला अपरंपार है, आपको मेरी लाज भी बचानी है और आपको अपनी लाज भी बचानी है।
मैं गुरुजी को बेतहाशा रो रो के कहती जा रही थी, गुरुजी, वीरा की लाज बचाने से ज़्यादा एक भाई को अपनी लाज भी बचानी होती है। गुरुजी शायद सुन रहे थे। अगले दिन मेरे अंकल को अगले ही दिन सीधा रूम में शिफ्ट कर दिया गया। जो डॉक्टर उनका इलाज कर रहा था, वह बोला, हम उस डॉक्टर पे भरोसा नहीं कर रहे थे, हम कह रहे थे ये उल्लू बना रहा है हमें। और देखिए उसी डॉक्टर ने कहा कि देखो हो गए ना ठीक। मैं उन्हें क्या बताती, उन्हें बताने की कोई ज़रूरत भी नहीं थी कि आपकी दवाई से नहीं हुए, ये जल प्रसाद से ठीक हुए हैं। पर डॉक्टर्स तो बोलते हैं ना कि नहीं हमने किया। पर हाँ, उस समय मैंने कुछ नहीं कहा, लेकिन आज की डेट में उन डॉक्टर्स को मेरे सारे जय गुरु जी के मैसेजेस जाते हैं और वह बहुत खुश होते हैं। वह कहते हैं आपके विश्वास की जीत हुई। तो मेरे अंकल 18 दिन हॉस्पिटल में रहे, बहुत सेवा ली गुरुजी ने, घर भी शिफ्ट मुझसे अकेले करवाया, घर देखती, सामान खोल देती, रोज़ सामान खोल के लगाती थी मैं अकेली, एक लड़की को बुला के, और बहुत सेवा ली गुरुजी ने, बहुत मेरे कर्म कटवाए, इतने सारे कष्ट थे जो इस तरीके से कटवाए। तब एक दिन गुरुजी ने आके मुझे बोला, विज़न में आके बोला कि तू सेवा मांगती रहती थी, तेरे को तो अभी पहले अपने घर की इतनी सेवा करनी थी, अपने पति की सेवा करनी थी, अपने बच्चों की सेवा करनी थी। अगर मैं तुझे सेवा में बुलाता और तू ना आ पाती और तेरे ऊपर इतना बड़ा कष्ट था मेरी बच्ची, तो मैं इसमें तो मेरा मान खराब होता ना, मेरा ही मेरा मान कम हो जाता कि मैं तुझे सेवा में बुला रहा हूँ और तू अपने घर को नहीं देख पा रही है। सच में संगत जी, हमारे गुरु जी को सब पता होता है। मैं क्या करूँ, मैं गुरु जी के गुणगान आपके गाती हूँ ना तो मेरी आंखें भर भर आती हैं। आपके उपकारों का इतना इतना मेरे ऊपर ऋण है, कर्जदार हूँ मेरे महाराज गुरु जी आपकी मैं। मेरा रोम रोम आज आपका कर्जदार है, मेरे रोम रोम में आप हो गुरु जी। आपको सब पता था। हम संगत जी ये सोचते हैं ना कि हमें सेवा नहीं दी, हमें गुरु जी हमें प्यार नहीं करते। आज संगत मुझसे जब पूछती हैं, आंटी हम इतना करते हैं, हम अमृत वेला करते हैं, गुरु जी को मानते हैं, गुरु जी हमें दर्शन नहीं देते, गुरु जी हमें सेवा नहीं देते। तो संगत जी गुरु को पता होता है कि गुरु का मान, भगत का मान दोनों एक ही हैं। गुरु के भगत की लाज और गुरु की लाज उन्हें दोनों बचानी होती है ना।
कल को अगर मैं मंदिर आई होती सेवा करने और पीछे से मेरे अंकल को कुछ हो जाता तो कैसे तो मेरे गुरु का नाम खराब होता ना कि गुरुजी ने तो इसको सेवा में बुला रखा था, वहाँ जाके फ़ोन भी बंद हो जाते हैं। तो उस दिन के बाद ना संगत जी मैंने ना सेवा मांगनी छोड़ दी। मैंने कहा गुरुजी अब नहीं बोलूँगी, अब जब मेरा सारे काम हो जाएंगे, जब मेरा वक्त आएगा ना, तब आप मुझे सेवा दे देना। फिर उसके बाद बहुत टाइम बाद जाके मुझे सेवा मिली। मैं आगे शेयर करूँगी कैसे मिली मुझे सेवा। और एक और सत्संग है मेरे अंकल का ही। मेरे अंकल जब ठीक होके घर आ गए थे, उन दिनों मैंने अपना नया नया स्टूडियो भी छोड़ दिया था, तो जाना भी बंद कर कम कर दिया था। तो फिर मेरे को गुरुजी ने इधर सेवा में, घर में भी बहुत उनकी सेवा में लगाया। वो उनको निमोनिया हो गया था, डबल निमोनिया। और <coughs> कैसे गुरुजी ने उनकी जान बचाई। और फिर मैं बहुत चिड़चिड़े हो गए डेढ़ दो महीने तक, उनके खाने पीने का बहुत ध्यान रखना पड़ा। फिर उसके बाद हमारी ज़िंदगी में फिर बहुत अच्छा अच्छा टाइम आया, आता रहा जाता रहा, दुख आते रहे जाते रहे। बहुत लंबी लंबी ये कहानी है, मैं अभी और आपसे शेयर करती हूँ नेक्स्ट सत्संग में। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। संगत जी कोई गलती हो गई हो तो क्षमा करना, गुरु जी आप भी माफ़ करना। आपने मना किया है रोना नहीं है, पर मैं आपके प्यार में मुझे आंसू निकल आते हैं। मुझे पता है आप मुझे देख रहे।